तो आज के क्वेश्चन में हम लोग प्रियम्बल से जुड़े हुए कुछ सवालों को बनाएंगे और अगर आप सभी सवालों को, यहाँ जितने भी 10-12 सवाल डिस्कस किए जाए, अगर आप सारे सवालों को बना लेते हैं तो समझिए आपका प्रियम्बल पे कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर है और किसी भी एग्जाम के पीटी लेवल को आप इजीली क्लियर कर सकते हैं। तो सवाल आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। पहला सवाल है, which of the following words have not been used in the preamble, यानी कि कौन सा शब्द प्रियम्बल में प्रयोग नहीं किया गया है। ऑप्शन ए में है बिलीफ, ऑप्शन बी में है फ्रीडम, ऑप्शन सी में है यूनिटी और ऑप्शन डी में है अपॉर्चुनिटी। तो बिलीफ का प्रयोग किया गया है, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, तो बिलीफ शब्द है। यूनिटी का भी प्रयोग किया गया, unity and integrity of the nation की बात की गई है, तो प्रियम्बल में यूनिटी शब्द भी है। अपॉर्चुनिटी, तो अपॉर्चुनिटी शब्द का भी प्रयोग प्रियम्बल में किया गया है। प्रियम्बल में फ्रीडम शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। तो यह एक बहुत ही अच्छा सवाल था, तो इसका सही आंसर होगा बी फ्रीडम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अब देखिए इसमें क्या है कि नए तरह के सवाल भी अब पूछे जाते हैं, मतलब एक सवालों को पूछने का तरीका हल्का बदल गया है। इसमें दो आपको कंडीशन दिए हुए हैं और उसमें कह देगा कि हाँ कौन सा सही है, ए सही है, बी सही है, ए बी दोनों सही है, ए गलत है, बी सही है, इस टाइप का ऑप्शन दिया रहेगा। तो अब सवाल देखिए क्या है, इसमें लिखा है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। दो स्टेटमेंट दिए हुए, पहले हम लोग दोनों स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। पहला में क्या कह रहा है, the preamble provides the citizens the liberty of thought, expression, belief, faith and worship. तो ये सही बात है। प्रियम्बल को आप एक बार फिर से दोहराएंगे तो किस लिबर्टी, पांच तरह की लिबर्टी की बात वो करता है, liberty of belief, thought, expression और फेथ एंड वर्शिप, यानी कि पांच तरह की लिबर्टी की वह बात करता है। तो यह स्टेटमेंट तो सही है। सेकेंड स्टेटमेंट क्या हुआ, the citizens are entitled to unhindered liberty. Unhindered कहने का मतलब है कि कोई भी रोक टोक ना हो, तो यह स्टेटमेंट गलत है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने बहुत सारे जजमेंट में, खड़क सिंह का जजमेंट हो या फिर गोपाल मठ का जजमेंट हो, बहुत सारे जजमेंट में कहा है कि लिबर्टी जो दिया गया है संविधान में या हमारे प्रियम्बल में, वह अनहिंडर्ड नहीं है, उस पर सोशल रिस्ट्रेंट है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो शब्द का प्रयोग किया गया है वह है सोशल रिस्ट्रेंट। यहाँ पे एक तो शब्द है रिस्ट्रेंट, अगर इस टर्म को हम लोग समझें तो रिस्ट्रेंट मतलब कि बंधन।
एक तरह का बंधन, लेकिन यह एक पॉजिटिव बंधन है। कैसे? जैसे मान लीजिए यह आपका खेत है और यहाँ पे आप खूंटा गाड़ दिए, अब आप मान लीजिए यहाँ पे घोड़ा बांध दिए अपना, तो आप क्या चाहेंगे कि आपका घोड़ा आपके खेत में चढ़े, दूसरा का खेत में ना चढ़े। तो आप क्या करेंगे, उतना लंबा रस्सी से उसको बांध देंगे तो जाए तो मेरा ही खेत में घूमे, दूसरा खेत में ना घुस जाए। तो यह हुआ एक रिस्ट्रेंट। यहाँ ऐसा नहीं एक होता है कि अरेस्ट कर लेना, अरेस्ट अलग कॉन्सेप्ट है, अरेस्ट मतलब बिल्कुल एकदम रोक ही देना, और रिस्ट्रेंट कहने का मतलब है कि आज़ादी है लेकिन एक सीमा तक आज़ादी है। दूसरा जो यहाँ पे बात किया गया, सोशल की बात की गई, यानी कि सामाजिक रिस्ट्रेंट का। अब कोई आदमी क्या सोचता है, क्या कहता है, उस पर सरकार कितना कानून बनाएगी। अब जैसे कुछ दिन पहले देखे कि इंडिया हार गई, अब पाकिस्तान मैच जीत गया, तो कोई बम पटाखा फोड़ दिया। अब उसको अगर हम सिर्फ फेस वैल्यू पे देखें तो वो तो भाई एक्सप्रेशन है, कोई बम पटाखा फोड़ना कोई गैरकानूनी काम नहीं है। लेकिन यहाँ, यहाँ पे सोशल रिस्ट्रेंट का प्रिंसिपल अप्लाई होता है, क्योंकि हमारा क्या है एक, क्योंकि अब भारत में कोई जन्म लिया तो उसका स्वतः अधिकार बन जाता है कोई पाकिस्तान से दुश्मनी रखे, और कोई पाकिस्तान वाला का भी वही हाल है भारत के खिलाफ। तो ये सोशल रिस्ट्रेंट है, सामाजिक बंधन है, क्योंकि हम इस समाज में रहते हैं तो बहुत सारे ऐसे बातें होती हैं कि समाज अपने आप से एक बंधन हमारे पे क्रिएट करता है। या कुछ ऐसी बात है कि अगर आप सात करोड़ का गाड़ी लेते हैं, दस करोड़ का गाड़ी लेते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपके लिए ट्रैफिक सिग्नल नहीं फॉलो होगा, आपको भी उस सिग्नल को फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सोशल रिस्ट्रेंट की बात की गई है। तो जो स्टेटमेंट नंबर टू है वह गलत है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा कि स्टेटमेंट नंबर वन सही है और स्टेटमेंट नंबर टू गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखिए यह भी एक नया तरह का सवाल पूछा गया, बस पूछने का तरीका अलग हो गया, मैच करने कहा गया। पहला ऑप्शन में liberty, liberty of thought, expression, belief, faith and worship सही है। सेकेंड में इक्वालिटी, तो तीन प्रकार की इक्वालिटी की बात प्रियम्बल में की गई है, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। तो यहाँ पे है तीनों। हाँ, यहाँ पे अगर क्वेश्चन को और ट्विस्ट करना रहता तो जो प्रियम्बल में शब्द यूज किया गया है वह है इकोनॉमिक, और हो सके अगर वो ऑप्शन में दे देता इकोनॉमिकल, तो दोनों शब्द में अंतर है, तो इसका ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे तो इकोनॉमिक शब्द का प्रयोग किया गया है। Fraternity assuring the dignity of the individual and unity and integrity of the nation, तो ये भी सही है। चौथा ऑप्शन में है सोशलिस्ट स्टेटस एंड अपॉर्चुनिटी, तो सोशलिस्ट शब्द का ये चीज़ में प्रयोग नहीं किया गया है। तो यहाँ पे जो सही हमारा जो हम लोग का इनकरेक्टली मैच है वह है फोर्थ नंबर, तो इसमें हम लोग फोर्थ को टिक मारेंगे।
नेक्स्ट में क्या है, which of the following principles found in the preamble discourages communalism. इसमें कह रहा है कि यह इसमें मतलब कुछ शब्द दिए गए हैं और कौन सा शब्द हमारे प्रियम्बल में, हमारे प्रस्तावना में कम्युनलिज्म को डिस्करेज करता है। तो इसमें पहला सवाल आना चाहिए कि व्हाट इज कम्युनलिज्म। कम्युनलिज्म मतलब आमतौर पे हम लोग समझ लेते हैं कि धर्म के नाम पे जो भेदभाव हो जाता है कि हाँ ये धर्म वो धर्म नहीं। कम्युनलिज्म मतलब किसी भी तरह का सोशल डिवाइड, सिर्फ धर्म नहीं, अगर रंग के नाम पे भी भेदभाव हो रहा है तो वह भी कम्युनलिज्म ही है। रेस के नाम पे, जाति के नाम पे, किसी भी नाम से अगर समाज में उस टाइप का कुछ भेदभाव या उत्पन्न करने का प्रयास किया जाता है तो वह सब कम्युनलिज्म ही माना जाता है। तो यहाँ पे कहा गया कि कम्युनलिज्म देश में ना हो, उसको कौन सा शब्द डिस्करेज करता है। अब ये समझ स्तर का क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन क्या है, इक्वालिटी, यानी कि समानता की बात की गई है। जब आप इक्वालिटी को ध्यान से पढ़ेंगे तो प्रियम्बल क्या कहता है, equality of status and opportunity की बात की गई है वहाँ पे। जब आप इक्वालिटी को देखते हैं तो स्टेटस और अपॉर्चुनिटी की बात की गई है, मतलब कि अंग्रेजों के शासन में सबको बराबर स्टेटस नहीं था। कोई भारतीय एक छोटे बड़ा अधिकारी नहीं बन सकता था क्योंकि वो सिर्फ भारतीय है। लेकिन प्रियम्बल में इक्वालिटी दिया कि कोई भी भारतीय किसी भी पोस्ट पे जा सकता है। तो इक्वालिटी कम्युनलिज्म को ख़त्म नहीं करता, वह एक तरह का अलग चीज़ है। दूसरा टर्म है हम लोग का लिबर्टी। लिबर्टी एक इंडिविजुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट है। लिबर्टी हर व्यक्ति का अपना अपना होता है। यहाँ पे ध्यान देने की बात है कि जो रिलीजन हो गया, कास्ट हो गया, यह लिबर्टी के अंदर नहीं आता। रिलीजन या कास्ट एक कम्युनिटी का कॉन्सेप्ट है। वह समा, अगर सिर्फ आज हम कह दें कि नहीं हम इस पेन को ही अपना भगवान मानेंगे तो ये मेरा अधिकार नहीं हो जाएगा। इसको सरकार नहीं दे देगी अच्छा ठीक है ये पेन को तुम भगवान माना है तो तुम रिलीजियस माइनॉरिटी हो गया, कहेगा सिर्फ तुम नहीं। रिलीजन एक, एक कम्युनिटी कॉन्सेप्ट है। यहाँ जो लिबर्टी वो इंडिविजुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट है। आप प्रस्तावना में पढ़ेंगे तो बात कहा गया है liberty of thought, expression, belief, faith and worship की बात की गई है। वहाँ पे रिलीजन की बात नहीं की गई। हम कुछ भी सोचने के लिए स्वतंत्र हैं, अपनी बातों को रखने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए स्वतंत्र हैं। फेथ यानी कि हम विश्वास रखने के लिए स्वतंत्र हैं। और ये पूरी संभावना ठीक है, हम इस पेन में अपना भगवान देख सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि सब इसमें देखें ही। तो यह विश्वास वाली बात हो गई, वर्शिप वाली बात है।
सब चाहे अपना अपना जैसा भी तरीका वो पूजा कर सकता है। तो लिबर्टी भी नहीं और डेमोक्रेटिक तो इसमें नहीं है, वो तो आप लोग समझ रहे हैं। तो यहाँ पे फ्रेटर्निटी, फ्रेटर्निटी शब्द उस कम्युनलिज्म को ख़त्म करने के लिए कहा गया है। फ्रेटर्निटी कहता है fraternity assuring the dignity of the individual, और आगे वो क्या कहता है, unity and integrity of the nation की बात करता है, यानी कि भाईचारे की बात करता है। तो समाज में अगर किसी तरह से धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे अगर भेदभाव है तो हम समाज में भाईचारा ला के उस भेदभाव को ख़त्म कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फ्रेटर्निटी। फिर से वही कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट की तरह सवाल पूछा गया है। दोनों स्टेटमेंट को पहले समझेंगे। पहला क्या है, the word republic means that there will be a nominal head of state. पहला सेंटेंस में कह रहा है कि रिपब्लिक शब्द का मतलब ये होता है कि राज्य का एक नॉमिनल हेड होगा, यानी कि एक नाम मात्र का हेड होगा। तो क्या यह सेंटेंस सही है? हमारा देश रिपब्लिक है और हमारे में नॉमिनल हेड भी है प्रेसिडेंट, लेकिन क्या रिपब्लिक का यही मतलब होता है? तो नहीं, रिपब्लिक का सिर्फ ये मतलब होता है कि जो हेड ऑफ द स्टेट हो वह चुन के आना चाहिए, वह वंशानुगत ना हो। तो यह स्टेटमेंट गलत है। रिपब्लिक का इससे कोई मतलब नहीं है कि नॉमिनल है कि फुल पावर के साथ है। जैसे हम लोग में नॉमिनल हेड हो गए प्रेसिडेंट साहब, अमेरिका में प्रेसिडेंट भी सुप्रीम है और उसके पास बहुत ज़्यादा पावर है, तो वहाँ पे वह एक रियल हेड भी है, वहाँ पे वो नॉमिनल हेड की तरह नहीं है। तो रिपब्लिक शब्द को इससे कंफ्यूज नहीं करना है। हाँ, यहाँ पे एक और आप ध्यान देंगे कि जैसे हम उदाहरण के तौर पे पाकिस्तान को ले लेते हैं, तो पाकिस्तान में क्या है कि कोई मुस्लिम ही सिर्फ वहाँ का प्रेसिडेंट, चीफ जस्टिस या प्राइम मिनिस्टर बन सकता है। तो वह देश रिपब्लिक है क्योंकि चुन के ही वो आ रहा है, ऐसा नहीं कि वंशानुगत पद है, लेकिन वह देश खुद को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक नहीं कह सकता, क्योंकि डेमोक्रेटिक तब होगा जब जनता समान होगी। यहाँ पे धर्म के नाम पे जनता में भेदभाव किया जा रहा है। उस कारण हम अपने प्रियम्बल में क्या लिखते हैं, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into sovereign socialist secular, और उसके बाद हम लोग लिखते हैं डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। अगर डेमोक्रेटिक हटा देते, सिर्फ रिपब्लिक रहने देते। यहाँ पे जो डेमोक्रेटिक शब्द का प्रयोग किया गया वो दो अर्थ में, एक तो लोकतांत्रिक है ही और दूसरा रिपब्लिक को भी डेमोक्रेटिक बनाया गया है। यह पूरी संभावना है कि रिपब्लिक हो और लेकिन वह डेमोक्रेटिक ना हो, फुल डेमोक्रेसी को एंजॉय ना करे। तो पहला शब्द तो इसमें गलत है, पहला सेंटेंस गलत है। दूसरा क्या कहा गया है, it means the highest position in the state will be open to all eligible citizen.
सेकेंड स्टेटमेंट में रिपब्लिक के बारे में ही कह रहा है कि रिपब्लिक का मतलब होता है कि it means the highest position in the state will be open to all eligible citizens. यहाँ पे देखिए क्या शब्द का यूज़ किया गया, एलिजिबल सिटीजन्स। पाकिस्तान का जो कानून व्यवस्था है उसमें क्या धर्म के नाम पे एलिजिबिलिटी प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे सेकेंड स्टेटमेंट सही है और फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। तो रिपब्लिक का अर्थ आप लोग भी यहाँ पे समझें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the language and ideals of the preamble of constitution of India is influenced slash borrowed from which of the following constitution, USA, France, Australia. तो इसमें सही आंसर होगा सब। यूएसए से हम लोगों ने प्रियम्बल की आइडिया लिया कि प्रियम्बल होना चाहिए हमारे संविधान में भी, क्योंकि सबसे पहला लिखित संविधान अमेरिका ने ही बनाया और अमेरिका ने ही अपने संविधान में प्रस्तावना को रखा, तो उसी से इंस्पायर होकर हमने अपने संविधान में सोचा कि हम लोग भी प्रस्तावना रखेंगे। फ्रांस से तो हमने आइडियोलॉजी ली ही, लिबर्टी वगैरह की आइडिया लिया। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया, तो ऑस्ट्रेलिया से हमने भाषा लिया। अब यहाँ पे सवाल आता है कि हमने किस टाइप का भाषा लिया, तो भाषा बहुत तरह के होते हैं। आप जब कानून के सिस्टम में जाएंगे, लॉ एंड ऑर्डर के सिचुएशन में जाएंगे, किसी आप जजमेंट को पढ़ेंगे तो एक शैली अलग होती है, हर चीज़ का अपना एक लैंग्वेज होता है। इसको हम लोग एक कानून की विधि बोलते हैं, कानून की भाषा कहते हैं। तो हम लोग का जो प्रियम्बल है वह उस कानूनी लैंग्वेज में लिखा गया है। किससे इंस्पायर होके? ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से इंस्पायर होके। ऑस्ट्रेलिया का अपना प्रियम्बल नहीं है, ऑस्ट्रेलिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह भी कानूनी भाषा में लिखा गया है, उसी से इंस्पायर होके हमारा प्रियम्बल को कानूनी भाषा में लिखा गया है। अगर आप अमेरिका का प्रियम्बल पढ़ेंगे तो एकदम बोलचाल की भाषा में, अगर किसी को छोटा मोटा इंग्लिश आता है तो समझ लेगा, लेकिन अगर हमारा कोई प्रियम्बल या संविधान या कानून पढ़ना चाहे तो छोटा मोटा इंग्लिश वाला तो जय हिंद बोल जाएगा, उसको हाई लेवल ऑफ इंग्लिश चाहिए। तो यह भाषा की अलग अलग अपनी शैली होती है। तो इसमें सही ऑप्शन है कि तीनों से हमने लिया, यूएसए से भी कुछ लिया, फ्रांस से भी कुछ सीखा और ऑस्ट्रेलिया से भी कुछ सीखा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, the preamble to the constitution of India is, इसमें स्टेटमेंट दिया हुआ है a part of the constitution but has no legal effect. यह एक कॉन्स्टिट्यूशन का भाग है लेकिन इसका कोई कानूनी बाध्यता नहीं है। तो यह स्टेटमेंट सही है, प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का भाग है। केशवानंद भारती के केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा, लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस में इस पर डिस्कशन हो रहा था तो उसी टाइम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, जो कि उस टाइम कंस्टिट्यूएंट असेंबली के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने भी कहा था कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का ही पार्ट है। तो दोनों जगह इस बात को कहा गया, तो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है लेकिन यह लीगल नहीं है, आप इसको इन्फोर्स नहीं करवा सकते। सेम एज डीपीएसपी, जैसा डीपीएसपी है उसी टाइप का प्रियम्बल भी है। नेक्स्ट क्या है इसमें, not a part of the constitution, तो ये तो पहले ही गलत हो गया, ऑप्शन स्टेटमेंट भी तो गलत हो गया, कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन का भाग नहीं है, तो ये गलत हो गया। Option C, a part of the constitution and has the same legal effect as any other part, यानी कि यह कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है और इसका बाकी सी, किस बाकी जैसा पार्ट है हमारे संविधान में उसी की तरह इसका भी कानूनी मान्यता है, तो वह स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, का ये कॉन्स्टिट्यूशन का तो पार्ट है लेकिन जिस तरह से फंडामेंटल राइट को हम इन्फोर्स करवा सकते हैं कोर्ट वगैरह में, उस तरह से हम प्रियम्बल को इन्फोर्स नहीं करवा सकते। ऑप्शन डी क्या कह रहा है, a part of the constitution but has no legal effect independently of other parts. क्या कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट तो है लेकिन यह इसका कोई इंडिपेंड इंडिपेंडेंट अपना कोई अस्तित्व नहीं है, तो यह स्टेटमेंट भी गलत है, ऐसी कोई बात नहीं है। प्रियम्बल अपने आप में एक गाइडलाइन की तरह कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, which one of the following objectives is not embodied in the preamble to the constitution of India, यानी कि कौन सी बातें प्रियम्बल में नहीं कही गई हैं। तो इसके लिए आपको पूरा प्रियम्बल ए टू जेड शब्द बाय शब्द और कौन शब्द आगे है कौन शब्द पीछे उसके साथ आपको सेट करना होगा। क्या लिखा हुआ, liberty of thought, liberty of thought की बात की गई है। इकोनॉमिक लिबर्टी, इकोनॉमिक लिबर्टी की बात नहीं की गई है। लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन ये भी है, लिबर्टी ऑफ बिलीफ भी है, तो इसमें सही आंसर हो जाएगा इकोनॉमिक लिबर्टी, इसकी बात नहीं की गई है। नेक्स्ट है, the mind of the makers of the constitution of India is reflected in which of the following, यानी कि जो हमारे संविधान निर्माता थे उनका जो विचार था वह किसमें हमें देखने को मिलता है। ऑप्शन ए में है the fundamental duties, the fundamental rights, the directive principle of state policy और द प्रियम्बल. तो इसमें सही आंसर होगा प्रियम्बल। अगर आपको ऑप्शन में रहे थोड़ा ज़्यादा ऑप्शन तो इसमें आप टिक मारेंगे प्रियम्बल। नेक्स्ट है the word socialist and secular were added to the preamble of the constitution of India. ये तो बड़ा आसान है, forty second amendment. The idea of preamble was borrowed from which of the following, चर्चा पहले ही कर चुके हैं, United States of America. Who prepare the preamble of the Indian constitution, preamble किसने बनाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जी ने 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन संविधान सभा में रखा जिसको एक्सेप्ट किया गया और इसी के आधार पे फिर बाद में प्रियम्बल का निर्माण हुआ। तो प्रियम्बल किसने बनाया? तो ये हो गए जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, in the preamble it is quoted that India is a. देखिए अभी हम चर्चा कर रहे थे कि आपको पूरा प्रियम्बल कंठस्थ होना चाहिए शब्द बाय शब्द, यहाँ पे उसी चीज़ को पूछा गया है। पहला क्या है? Socialist sovereign democratic secular republic. आपको चारों ऑप्शन दिख रहे हैं, पांचों शब्द का प्रयोग किया गया है, लेकिन यहाँ पे ध्यान देने का है कि कौन पहले है कौन बाद में है। तो फिर से आप लोग प्रियम्बल दोहराएंगे तो उसमें क्या है? Sovereign socialist secular democratic republic. तो यहाँ पे हो जाएगा sovereign socialist secular democratic republic, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। तो जितने लोगों ने इसमें सारे प्रश्नों का बना है, सारे प्रश्नों का अगर सही जवाब दिए हैं तो आपका तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त है प्रियम्बल को लेके। बाकी अगर किसी का बहुत कम नंबर भी आए तो भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, मेहनत करते रहेंगे, आप भी एक दिन सारे प्रश्नों का सही जवाब दे पाएंगे।